हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। और ये देखिए शानदार सी मज़ेदार रेसिपी लेकर आज मैं आई हूँ, जो कि पनीर से मैंने बनाई है। बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली ये पनीर टिक्का रेसिपी बहुत ही ईजीली बनकर रेडी हुई है। तो चलिए आइए देखते हैं। उसके लिए मैंने सबसे पहले दो चम्मच भरकर एकदम गाढ़ा वाला दही लिया है। इसका हमें मसाला पहले प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए मैंने दो चम्मच दही में आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और आधा चम्मच ही मैंने हल्दी पाउडर डाला है। आधा चम्मच ही मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है। उससे थोड़ा सा ज़्यादा मैंने डाला है, आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा लाल मिर्च डाला है। वन फोर टीस्पून मैंने गरम मसाला डाला है और ज़ीरा का पाउडर मैंने डाला आधा चम्मच, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर है। अब मैंने बेसन को दो बड़े चम्मच बेसन को भून लिया था, उसको इसमें ऐड कर दूँगी ताकि मसालों के साथ जब बेसन मिक्स हो तो उसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी वाली हो। बेसन भुनने के बाद बहुत ही अच्छा खुशबू करता है। तो इस तरह से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहा है। और इतना ड्राई होने पर जो है हम लोग जब सब्ज़ियाँ इसमें ऐड करेंगे या पनीर डालेंगे तो उसमें कवर नहीं हो पाएगा अच्छे से। तो मैंने थोड़ा सा दही और थोड़ा सा पानी डाल दिया ताकि अच्छे से इसका पेस्ट बन जाए गाढ़ा सा। और इस तरह का थिक पेस्ट एक हमें बनाकर रेडी कर लेना है। और मेरा पेस्ट बनकर अच्छे से रेडी हो चुका है। इसमें थोड़ा सा और टेस्ट अच्छा करने के लिए मैंने एक चम्मच भरकर चाट मसाला डाल दिया है ताकि इसका टेस्ट और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए और हमारा बहुत ही अच्छा सा पनीर का टिक्का बनकर तैयार हो जाए। अब मैंने थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाला है और थोड़ी सी कसूरी मेथी को भी इसी में ऐड कर दूँगी। और ये पेटल्स अलग अलग करके मैंने प्याज के, एक प्याज के चार टुकड़े करने के बाद पेटल्स सारे अलग कर लिए थे। शिमला मिर्च को भी इसी पेटल्स के बराबरी में कट कर लिया है मैंने। अब इन सारी चीज़ों को इसमें डालकर अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने सिर्फ प्याज डाला है, शिमला मिर्च भी अब ऐड कर दूँगी इसी में। तो इस तरह से बिल्कुल सेम उतनी ही बड़ी शिमला मिर्च भी है जितना बड़ा प्याज का पेटल्स मैंने काटा है। तो इस तरह से दोनों एक इक्वल साइज़ में रहेंगे तो हमारा टिक्का अच्छा सा लगेगा। अब क्यूब्स में मैंने पनीर को भी कट करके रख लिया था। तो इस तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद लास्ट में हम लोग पनीर के क्यूब्स ऐड करेंगे, वरना सारे क्यूब्स हमारे टूट जाएंगे। फिर बहुत ही हल्के हल्के हाथ से चलाते हुए सारे मसालों और बेसन का जो हमने मिक्सचर तैयार किया है इसमें हम पनीर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ध्यान रखेंगे कि पनीर डालने के बाद बहुत हाथ को तेज़ी से नहीं चलाना है, वरना पनीर हमारा टूट जाएगा और फिर सारा हमारा टिक्का ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने आधा पनीर पहले डाला और उसके बाद उसको मिक्स करने के बाद आधा पनीर डाला ताकि इकट्ठा सारा डालने पे टूटे ना। अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया है क्योंकि मुझे नमक कम लग रहा था।
अब इसको हम लोग दस मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे, जब तक हम लोग ये स्कीवर्स निकाल लेंगे, जो स्टिक आती है बैम्बू स्टिक, उसको मैंने निकाला है और पानी में थोड़ी देर के लिए उसको भिगा दिया। अब इस पर हमें बारी बारी से करके अल्टरनेटिव हमें शिमला मिर्च, प्याज और पनीर को पोर करना है। इस तरह से मैंने एक शिमला मिर्च का पीस पहले डाला, फिर पनीर, फिर एक मैं प्याज डालूँगी, फिर एक पनीर। इसी तरह से अल्टरनेट करते हुए आप जितना इसमें पीस डालना चाहें डाल सकते हैं। मैंने तीन तीन पीस पनीर के डाले और बाकी शिमला मिर्च और प्याज के भी तीन तीन पीस मेरे आ गए थे। तो ये बहुत ही जल्दी रेडी होने वाला, बहुत ही इजी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा paneer tikka बनकर रेडी हो जाता है। देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा होने के साथ साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है और देखकर तो लगता है कि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग भी नहीं है और इतनी इजी रेसिपी है इसकी। तो आप फटाफट से बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब मैंने एक तवे पे थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड किया है, वन टीस्पून मैंने ऑयल डाल के ब्रश से पूरा स्प्रेड कर दिया था, इसलिए बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं है ये, तो और ज़्यादा अच्छा है, हेल्दी ये हम लोग के लिए बनकर रेडी होता है। अब ऊपर वाले हिस्से पर भी मैंने थोड़ा थोड़ा सा घी या आप चाहें तो ऑयल स्प्रेड कर सकते हैं। तो इस तरह से दोनों साइड में अच्छे से हमारा थोड़ा थोड़ा सा बस ब्रश हो जाएगा। ऑयल चाहे घी जो भी आप लगाते हो या बटर लगाना चाहे बटर लगा दीजिए। इस तरह से घुमाते हुए चारों तरफ हम लोग दो दो मिनट के गैप पर चारों तरफ से हम लोग अच्छे से सेंक लेंगे और ये मेरा दस मिनट से पंद्रह मिनट के बीच में बहुत ही अच्छा सा तैयार हो गया पनीर बनकर। paneer tikka जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, सबने बहुत ज़्यादा मज़ा लेकर खाया और इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ज़रूर से आप मेरी ये रेसिपी अगर देख रहे हैं तो उसको लाइक शेयर करिए और ज़रूर से बनाकर एक बार खाइए। और।
अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो फटाफट से जाइए और सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे ज़रूर से बताइए इतनी आसानी के साथ पनीर टिक्का बनने आपको कैसा लगा, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी या नहीं लगी।